हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोगों को सैमको ऐप से ट्रेडिंग कैसे करना है और यहां से आप लोगों को एग्जिट कैसे होना होता है, ये सारा कुछ आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि यहां आपको brokerage charges कितना पे करना होता है। ओके, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है। तो चलिए हम बिना किसी देरी के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो, तो आज का टॉपिक क्या है कि सैमको ऐप से ट्रेडिंग कैसे करते हैं और यहाँ आपको ब्रोकरेज कितना पे करना होता है। ओके, तो चलिए हम अपने ऐप पे मिलते हैं। ओके, तो गाइस जैसे ही आप लोग अपने ऐप को लॉगिन करेंगे आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। अब आप लोगों को सिंपल ये सर्च बार के ऑप्शंस पे जाना है और यहाँ एक स्टॉक सर्च कर देना है जिस पे आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। तो मैं सिंपल इसी को क्लिक करूंगा और यहाँ मैं सिंपल एक स्टॉक सर्च कर देता हूँ, टाटा स्टील। मैं टाटा स्टील पे ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, तो ये पहले नंबर का जो कंपनी आएगा इसी को आपको सिंपल क्लिक कर देना है। ठीक है, तो ये मैंने इसको क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। हमको क्या करना है, सिंपल ये बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, क्योंकि इस वीडियो पे हमारा व्यू है बाइंग के साइड का। तो चलिए बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं। बाय के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। ठीक है, तो आपको क्या क्या ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है वो पहले आप समझिए। टॉप पे आपका नॉर्मल रहेगा, उसके बाद यहाँ इंट्राडे रहेगा, यहाँ आपका मार्केट रहेगा, यहाँ आपका क्वांटिटी रहेगा और उसके बाद ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, ये आपका डे रहेगा। ओके, उसके बाद आपको सिंपल क्विक ट्रेड के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग ये प्रोसेस अप्लाई करते हैं। तो यहाँ हमको इंट्राडे सेलेक्ट करना है, यहाँ हमको मार्केट सेलेक्ट कर देना है, यहाँ हमको क्वांटिटी ऐड कर देना है। और क्वांटिटी ऐड करने के बाद यहाँ आपको डिस्क्लोज क्वांटिटी वो बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, ये मार्केट प्रोटेक्शन ये बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, ये डे बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा और ये इधर इधर कुछ नहीं करना है आपको। ठीक है, सिंपल आपको क्या करना है, क्विक ट्रेड के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। आपको ऑर्डर जो है मार्केट पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये जैसे कि आपका ऑर्डर मार्केट पे एग्जीक्यूट हो चुका है। अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को देखना है कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस कहाँ पे चल रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल ये बैक करना पड़ेगा, एक बार और बैक करना पड़ेगा, एक बार और बैक करना पड़ेगा। अब आप लोगों को ये अपना पोर्टफोलियो के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ओके, तो चलिए हम अपने पोर्टफोलियो के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं और यहाँ आप देखेंगे आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना शुरू हो जाएगा। ये आप देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना शुरू हो चुका है। ये आप देख पा रहे हैं आपको अप्रॉक्स 0.30 पैसे का, 40 पैसे का लॉस भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप कौन से रेंज पे एंट्री किए थे, आप जो है एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे के रेंज पे एंट्री किए थे एक क्वांटिटी के साथ, और अभी इसका प्राइस चल रहा है एक सौ चौंसठ रुपये पचहत्तर पैसे का, इसलिए यहाँ हमको लॉस दिखाई दे रहा है। ओके, तो आपको प्रॉफिट कैसे होगा, आप इस रेंज पे एंट्री किए हैं, इस रेंज से अगर प्राइस बढ़ेगा है ना। इस रेंज से अगर प्राइस बढ़ेगा तो आपको प्रॉफिट होगा और इस रेंज से अगर प्राइस घटेगा तो आपको लॉस होगा। तो अभी आप देख पा रहे हैं आपके रेंज से प्राइस घट रहा है, इसलिए आपको यहाँ लॉस दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको क्या करना है, ट्रेडिंग करना है। अब आपको ऐसा लगता है कि मुझे सफिशिएंट प्रॉफिट हो गया, मुझे यहाँ से एग्जिट होना है, तो ये जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलते रहेगा ना, इसी को आपको क्या करना है, सिंपल क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ये नीचे पे स्क्वायर अप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, बस इसको क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद इधर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल आपको क्या करना है, क्विक ट्रेड के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा एंड आप मार्केट से बाहर हो जाएंगे। चलिए हम देखते हैं हम ऑर्डर से बाहर हुए कि नहीं हुए, ये थोड़ा सा देख लेते हैं। थोड़ा सा बैक करना है और बैक करना है और ये आप देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना बंद हो चुका है एंड यहाँ जो आपका क्वांटिटी वगैरह शो कर रहा था सब जीरो जीरो शो कर रहा है, यानी कि आप यहाँ से एग्जिट हो चुके हैं गाइस, ठीक है। तो इस टाइप से आप लोगों को क्या करना है, ट्रेडिंग करना है। ओके, काफ़ी आसान है यहाँ से ट्रेड करना। ओके, अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि यहाँ से आप लोगों को ब्रोकरेज वगैरह कैसे देखना होता है और किस टाइप से आप लोग अपना ब्रोकरेज वगैरह कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब समझते हैं। तो गाइस आपको सिंपल गूगल पे आना है और यहाँ आपको सिंपल सर्च करना है samco app brokerage charges, है ना, इसको क्लिक कर देना है। यहाँ से आप डेटा डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये brokerage charges आपका ये आप देख पा रहे हैं, हल्का सा नीचे स्लाइड करेंगे आपको यहाँ सारा कुछ मिल जाएगा, ठीक है। मैं आपको और अच्छे से इसका डिटेल्स पे दिखाता हूँ, ब्रोकरेज क्या क्या चार्जेस है, क्या है, कैसा है, सारा कुछ मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो गाइस आप लोग हल्का सा नीचे स्लाइड करेंगे, यहाँ आपको ये मोर के ऑप्शंस को क्लिक करना है, मोर रो है ना, इसको क्लिक करना है, यहाँ आपको सारा डेटा मिल जाएगा। हल्का सा नीचे स्लाइड करना है और ये आप देख पा रहे हैं यहाँ सारा कुछ लिखा हुआ है, यानी यहाँ आपको लिखा हुआ है ट्वेंटी रुपीज़ है ना, आपको ट्वेंटी रुपीज़ पे करना है, चाहे आप इक्विटी पे ट्रेड करें, फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे ट्रेड करें, कमोडिटी पे ट्रेड करें, करेंसी पे ट्रेड करें, है ना। ट्वेंटी रुपीज़ आपको बाय करने का, ट्वेंटी रुपीज़ आपको सेल करने का, ये आपको देना पड़ेगा। चाहे आप कितने क्वांटिटी के साथ ट्रेड करें, चाहे आप कितने लॉट साइज के साथ ट्रेड करें, आपको ट्वेंटी रुपीज़ बाय करने का और ट्वेंटी रुपीज़ आपको सेल करने का आपको देना पड़ेगा, ठीक है, सैमको ऐप पे। ओके, तो ये काफ़ी कम लो ब्रोकरेज है और ऐप भी काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग यहाँ से अपना अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा के यहाँ से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ और भी कुछ लिखा है, यहाँ देख पा रहे हैं आप, अकाउंट ओपनिंग चार्जेस एकदम फ्री है, है ना। अच्छा, इसमें एक चीज़ और लिखा हुआ है, यहाँ ये लिखा है कि अगर आप बारह हज़ार रुपये हर साल इस ऐप पे डिपॉजिट करते हैं और ट्रेड करते हैं तो आपको एडवांस और कुछ फ्री फीचर्स यहाँ दिया जाएगा, ये कह रहे हैं। ओके, तो ये है गाइस आपका, इस टाइप से आप ब्रोकरेज देख सकते हैं। और, और थोड़ा सा स्लाइड स्लाइड करेंगे तो देखिए एक साल आपका अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस पूरा जीरो है, है ना। और बहुत सारी चीज़ें आईपीओ पे पूरा जीरो है और इक्विटी डेरिवेटिव कमोडिटीज इस पर ट्वेंटी रुपीज़ है आपको, जैसे कि मैंने बताया। और भी बहुत सारे यहाँ चीज़ें हैं, वो चीज़ें आप देख सकते हैं और आप क्या कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं। ओके, तो मेन जो होता है वो ब्रोकरेज, और ब्रोकरेज है ट्वेंटी रुपीज़ बाय करने का, ट्वेंटी रुपीज़ सेल करने का। ओके, तो लो ब्रोकरेज है, आप लोग ट्रेडिंग करिए यहाँ से अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा के। ओके, तो गाइस मैं इसी टाइप के वीडियोस बनाते रहता हूँ, तो अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें। ओके, तो चलिए guys bye bye, take care, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय।